आपको पता है जहाज़ चलते हैं, पानी में जहाज़ चलते हैं, वहाँ एक दिशा सूचक लगाया होता है। आ, किनारों पर एक रडार लगाया होता है, जिस दिशा में ध्रुव तारा होता है, मतलब उत्तर दिशा कौन सी पड़ती है, हमेशा वहाँ पर लगाया हुआ, जहाज में लगाया हुआ वो सिस्टम हमेशा उस ध्रुव तारे की ओर झुकता है, मतलब उस ध्रुव निर्देशन की ओर झुकता है। जहाज कितना भी घूमे पर उसका कांटा, उसकी सुई हमेशा उस ध्रुव की ओर ही घूमती है जहाँ पर ध्रुव निर्देशन सिस्टम लगाया होता है। तो कहीं पर भी जहाज की दिशा पर उसकी दिशा हमेशा उस रडार की ओर होती है। ठीक है, ऐसे ही आपकी दशा कैसी भी हो इस संसार में, पर यदि आपकी दिशा केवल और केवल सद्गुणों की ओर और परमात्मा की ओर रहेगी तो आपके जहाज की, मतलब आपके जीवन की दशा कैसी भी हो, फिर भी वो प्रसन्नता रूपी, मतलब प्रसन्न परमात्मा, सत्यचित्त आनंद स्वरूप परमात्मा की ओर यदि आपका कांटा झुका हुआ है, तब आप सदैव प्रसन्न रहोगे, है ना? है ना? इंस्टेंट इंस्पिरेशन। आपका झुकाव दुर्गुणों की ओर जब जब जाता है, तब तब आप, आपका मन बेचैन होना स्वाभाविक है, क्योंकि परमात्मा सर्वगुण संपन्न, सदैव आनंददायी, सदैव प्रसन्नदायी, सदैव सत्य स्वरूप परमात्मा है। तो जब जब आपका झुकाव, आपका कांटा उसी की ओर झुकेगा, तब तब आप में भी प्रसन्नता वास करेगी, तब तब आप में भी सद्गुण वास करेंगे, तब तब आप में भी आनंद वास करेगा। पर जब जब हमारा कांटा लुढ़क के दूसरी ओर चला जाता है तो बेचैनी आती है, दुख आता है, परेशानी आती है, पश्चाताप होता है। तो जो कुछ भी करो, अपनी सुई परमात्मा से नहीं हटाओ, बस इतना करो तो परमात्मा आनंद स्वरूप है, आनंद आएगा, नित्य रूप है, नित्यता मिलेगी, शांत स्वरूप है, शांति बनी रहेगी। बेचैन होने की इच्छा क्यों है आपको?